Hello defence lover, welcome to my channel defence arena zero zero seven. तो आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ भारत की Shivalik class F forty seven frigate के बारे में। और ये जो फ्रिगेट है वो स्टेल्थ वॉरशिप है जिसे इंडिया में ही बनाया गया है। बात करते हैं इसके बिल्डर की, तो इसे मझगांव डॉक लिमिटेड ने बनाया है। बात करते हैं इसके टाइप की, तो ये जो Shivalik class frigate है वो Guided missile frigate है। अब इस टोटल नंबर की बात करें तो ये भारत में तीन है टोटल। डिस्प्लेसमेंट की बात करते हैं तो इसकी 6200 टन फुल लोड के साथ है और 5300 टन स्टैंडर्ड वेट के साथ। अब बात करते हैं इसकी लेंथ की, तो 142.5 मीटर इसकी लेंथ है। बीम की बात करते हैं तो 16.3 मीटर इसकी बीम है। अब बात करते हैं इसकी एनर्जी की, यानी कि इसमें दो डीजल क्लास इंजन लगे हुए हैं और प्रत्येक इंजन 11300 किलोवाट एनर्जी क्रिएट करता है। और दो इसमें टरबाइन क्लास हैं जो कि प्रत्येक इंजन 25100 किलोवाट एनर्जी क्रिएट करता है। अब बात करते हैं इसकी स्पीड। जब इसमें गैस टरबाइन इंजन यूज होते हैं तो 32 नॉट की स्पीड मिलती है और डीजल इंजन यूज होता है तो 22 नॉट की। अब बात करते हैं इसके कॉम्प्लीमेंट की, तो इसमें दो सौ सत्तावन क्रू मेंबर्स यूज हो सकते हैं। अब बात करते हैं इसकी रडार सेंसर्स की, तो इसमें M two E M three D radar use होता है और ई एल स्लैश एम दो हज़ार दो सौ अड़तीस स्टार ऑन बोर्ड रडार भी यूज़ होता है। अब बात करते हैं इसके टाइप की, तो ये मल्टीपर्पज़ है, यानी इसमें plus Doppler multi mode three D radar. Range की बात करें तो ये 350 किलोमीटर में ऑटोमेटिक ट्रैक सिस्टम के साथ आता है और ये दुश्मन की मिसाइल्स को 28 किलोमीटर दूर से ही डिटेक्ट कर सकता है। और इसमें जो एक और यूज़ होता है रडार, उसका नाम है E L M two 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 one search and track guidance. अब बात करते हैं इसकी इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर एंड डीओज की, तो इसमें भारत का ही बी ई एल द्वारा बनाया हुआ अजंता इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर यूज़ होता है, जिसका वर्क होता है दुश्मन की आने वाली मिसाइल को जैम करना या फिर एयरक्राफ्ट को जैम करना। अब बात करते हैं इसके आर्मामेंट्स की, तो इसमें जो आर्मामेंट्स यूज़ होते हैं उसमें सबसे पहले है बराक वन मिसाइल। ये शॉर्ट रेंज मिसाइल है, क्रूज मिसाइल है और इसकी जो रेंज है वो 12 किलोमीटर है और ये वर्टिकल लॉन्च सिस्टम के साथ आती है और इसका जो मास है वो अठहत्तर के जी का है। और स्पीड की बात करें तो 2.1 मैक इसकी स्पीड है और ये 22 के जी ब्लास्ट फर्मा मटेरियल लेके जा सकती है। अब बात करते हैं मीडियम रेंज क्रूज मिसाइल की, तो इसमें S H T I L one ऐसी 22 मिसाइल यूज की जा सकती हैं। अब बात करते हैं इसके मास की, तो इसमें जो मास होता है वो पाँच सौ इक्यासी के जी का इसका वेट होता है और ये वारहेड सत्तर के जी वारहेड ले जा सकती है। अब बात करते हैं इसकी ऑपरेशनल रेंज की, तो ये 50 किलोमीटर तक की इसकी ऑपरेशनल रेंज है। और मैक्सिमम स्पीड की बात करें तो 4.5 मैक इसकी मैक्सिमम स्पीड है, यानी कि स्पेशली इसे डिज़ाइन किया जाता है दुश्मन की आने वाली मिसाइल्स को, क्रूज मिसाइल्स को डिटेक्ट करके फोड़ने के लिए। अब बात करते हैं इसमें तीसरी मिसाइल की, तो वो है क्रूब एंटी क्रूज मिसाइल। और इसकी टाइप की बात करें तो ये एंटी शिप क्रूज मिसाइल है और प्लेस ये ये भी रसिया से ही भारत खरीदता है। बात करें इसके मास की तो 1300 केजी से लेके 2300 केजी तक इसका मास होता है। बात करें इसकी लेंथ की तो 6.2 मीटर से लेके 8.9 मीटर तक इसकी लेंथ होती है। वारहेड की बात करें तो इसमें 400 केजी से लेके 500 केजी तक का एच टाइप मटेरियल्स यूज़ होता है या फिर थर्मोन्यूक्लियर मटेरियल्स यूज़ होता है। बात करें इसकी रेंज की तो इसकी जो रेंज है 300 किलोमीटर है। बात करें इसकी स्पीड की तो जो इसकी स्पीड है 2.5 मैक है। एक्यूरेसी की बात करें तो 3 मीटर इसकी एक्यूरेसी है। और फ्लाइट एटीट्यूड की बात करें तो ये पानी के ऊपर 20 मीटर की ऊंचाई में उड़ने की कैपेबिलिटी रखती है। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी और पसंद आई तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन दबा दीजिए जिससे कि लेटेस्ट वीडियो आप तक पहुँचते रहे। जय हिंद, जय भारत।